कन्नड़ फिल्म कांतारा देखने के बाद फैंस दो चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं। पहला, फिल्म के डायरेक्टर, राइटर और लीड एक्टर ऋषभ शेट्टी और दूसरा कांतारा फिल्म के देवता। कांतारा फिल्म में क्षेत्रीय दैव या देव पंजुरली के बारे में बताया गया है। श्री पंजुरली भगवान विष्णु के वराह अवतार हैं, जिन्हें कन्नड़ लोग पूजते हैं। क्षेत्रीय लोग भुत कोला नाम का त्यौहार मनाते हैं, जहां नर्तक वराह अवतार यानी पंजुरली का वेश धरकर धार्मिक नृत्य करते हैं। कांतारा फिल्म में ऋषभ शेट्टी क्लाइमैक्स में दैव पंजुरली का रूप लेते हैं, या यूँ कहें कि ऋषभ शेट्टी के मरने के बाद पंजुरली उनके शरीर में प्रवेश करते हैं और जंगल के दुश्मनों का खात्मा करते हैं। कन्नड़ लोगों का मानना है कि वराह अवतार उनकी रक्षा करते हैं, लेकिन देवता वहीं होते हैं जहां पहले दानवों का प्रकोप होता है। देव पंजुरली की भी यही कहानी है, जिन्होंने जंगल में रहने वाले एक दैत्य का सर्वनाश किया था। पंजुरली कौन है? कर्नाटक में पंजुरली देव का बहुत महत्व है और यहाँ रहने वाले लोग भूत कोला त्योहार में पंजुरली देव का वेश रखकर उनके होने का एहसास कराते हैं। देव पंजुरली के बारे में कई दंतकथाएं हैं। पंजुरली शब्द एक अपभ्रंश है, पंजीदा कुर्ले यानी युवा वराह। ये भगवान विष्णु के तीसरे अवतार श्री वराह अवतार का एक स्वरूप है। ऐसा कहा जाता है कि जब पृथ्वी में अन्न की उत्पत्ति हुई थी, उसी समय पंजुरली देव अवतरित हुए थे। पौराणिक कथा के अनुसार एक वराह देव के पांच पुत्र हुए, मगर उनमें से एक नवजात बच्चा पीछे छूट गया। वो भूख प्यास से तड़पने लगा और मौत के कगार पर पहुंच गया। उसी समय माता पार्वती वहां भ्रमण करते हुए पहुंची। जब उन्होंने एक नवजात वराह शिशु को देखा तो उन्हें उस पर दया आ गई और वे उसे लेकर कैलाश पर्वत ले आए। वहां वो अपने पुत्र की तरह ही उसका पालन करने लगी। कुछ सालों बाद उस बच्चे ने एक विकराल वराह का रूप ले लिया। समय के साथ उसके दाढ़ दांत निकल आए, जिससे उसे बड़ी परेशानी होने लगी। उस खुजलाहट से बचने के लिए वो पृथ्वी पर लगी सारी फसलों को नष्ट करने लगा। इससे संसार में भोजन की कमी हो गई और लोग भूख से त्रस्त हो गए। जब भगवान शंकर ने ये देखा तो उन्होंने सृष्टि के कल्याण के लिए उस वराह के वध का निश्चय किया। जब माता पार्वती को ये पता चला तो उन्होंने महादेव से उसके प्राण न लेने की प्रार्थना की। माता की प्रार्थना पर शिवजी ने उसका वध तो नहीं किया, किंतु उसे कैलाश से निकालकर कर पृथ्वी पर जाने का श्राप दे दिया। अपनी प्राण रक्षा के बाद उस वराह ने महादेव और माता पार्वती की अभ्यर्थना की और तब भोलेनाथ ने उसे एक दिव्य शक्ति के रूप में पृथ्वी पर जाने और वहां पर मनुष्यों और उनकी फसलों की रक्षा करने का आदेश दिया। तब से वो वाराह पृथ्वी पर पंजुरली देव के रूप में निवास करने लगे और पृथ्वी पर फसलों की रक्षा करने लगे। इसी कारण लोगों ने इन्हें देवता की भांति पूजना शुरू कर दिया। विद्वानों का कहना है कि जब मानव जाति खेती करना शुरू कर चुकी थी तब जंगली सुअर उनकी खेती को नष्ट करने लगे थे, जिसे लोगों ने दैवीय शक्ति समझ उनकी पूजा शुरू कर दी। तब से पंजुरली उनकी रक्षा करने लगे। पंजुरली और गुलिगा देवता। एक बार देव पंजुरली और दूसरे भयानक रूप वाले देवता गुलिगा के बीच में युद्ध हुआ था। दोनों एक दूसरे की जान ले लेना चाहते थे, लेकिन बाद में माता पार्वती ने दखल दिया था और बाद में दोनों ही एक साथ भाई की तरह रहने लगे थे। कांतारा फिल्म में गुलिया के बारे में नहीं दिखाया गया। जब कन्नड़ लोग भूत कोला फेस्टिवल मनाते हैं तब पंजुरली देव के साथ गुलिगा देव का भी वेश रखकर नर्तक लड़ते हैं और फिर दोस्ती करते हैं।